हेलो दोस्तों, मेरा नाम राजेंद्र। आज के इस वीडियो में हमने एक power bank को बनाया है। देख सकते हो आप, मैंने बहुत ही छोटा power bank बनाया है। तो मैंने PVC pipe की सहायता से हम power bank बनाए हैं। तो देख सकते हो इसमें मैंने 18650 लिथियम आयन बैटरी का यूज़ किया है, जो कि एक 2300 mAh की बैटरी होती है। तो ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। मैंने जो जो पार्ट्स का इसमें यूज़ किया है वो आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएंगे, बहुत ही चीप मिल जाएंगे। इसमें power bank module, आपको बैटरी भी मिल जाएगी और PVC pipe भी आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। तो इसे आप आसानी से पॉकेट में रख के कहीं पे भी जाते हो तो आप इससे मोबाइल को 0 से लगा कर 40 से 50% तक आसानी से चार्ज कर सकते हो। आप इससे फुल चार्ज नहीं कर सकते हो, ये आपकी इमरजेंसी के लिए बस आप इसे 0 से लगा कर 40 से 50% तक आप इससे मोबाइल को चार्ज कर सकते हो। तो ये बहुत ही छोटी सी power bank है, आप देख सकते हो, जिसे मैं जेब में भी रख देता हूँ तो आपको पता नहीं चलेगा कि जेब में power bank पड़ा हुआ है। तो आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हो। तो आज की इसमें मैंने यही बताया, तो वीडियो को एंड तक देखना तो आपको पता चल जाएगा कि ये किस प्रकार से इसको बनाया है। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या क्या आइटम की जरूरत पड़ेगी तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देता हूँ एक एक करके। तो ये PVC pipe, तो इसके अंदर मैं इसको बनाने वाला हूँ PVC pipe की सहायता से क्या इसके अंदर ही मैं सारा कुछ फिट करूँगा और ये हमारा छोटा सा कॉम्पैक्ट साइज का एक power bank बनेगा। तो ये PVC pipe आप देख सकते हो, इसको मैं साइड में रख देता हूँ। power bank module है, ये देख सकते हो आप, बैटरी चार्ज भी करता है और आप इससे आउटपुट भी ले सकते हो। तो ये हमारा power bank module आप देख सकते हो, ये आपको ऑनलाइन या ऑफलाइन भी मिल जाएगा। तो आप मैं आपको लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से बाय कर सकते हो। और ये हमारी 18650 लिथियम आयन बैटरी, जो कि आपको मार्केट में 80 से 90 रुपये में मिल सकती है। तो मुझे यहाँ पे 80 रुपये में मिली थी, तो आपके यहाँ पे कितने रुपए मिलती है ये आप वहाँ पे मार्केट में ट्राई कर सकते हो। इसकी सहायता से हम एक power bank बनाने वाला है छोटा सा। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये देख सकते हो आप, तो PVC pipe, तो इसके यहाँ पे मैं बराबर साइज ले लेता हूँ कि कितना बड़ा हमको इसको काटना है। तो देख सकते हो, तो यहाँ पर ये हमारी ये साइज रहेगी। तो यहाँ पे मैं मार्क कर लेता हूँ और इस PVC pipe को इतना काट देता हूँ। दोस्तों मैंने इसको कट कर लिया, आप देख सकते हो। तो इसको मैं पीछे की साइड से इसको PVC pipe की सीट की मदद से इसको पैक कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको अच्छी तरह चिपका लिया। तो एक्स्ट्रा बचे हुए पार्ट को मैं यहाँ से एक ब्लेड की सहायता से काट दूंगा और इसे साइन पेपर की मदद से एक जैसा गोल कर दूंगा।
तो हमारा कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हो इस प्रकार मैंने इसको कुछ घिस लिया और पूरा पैक कर दिया है। तो इसके अंदर ये हमारी बैटरी, ये देख सकते हो आप, तो कुछ इस प्रकार का ये लगेगा। तो सबसे पहले मैं इसका कनेक्शन कर देता हूँ और उसके बाद इसको इसके अंदर फिट करूँगा। तो दोस्तों इसका कनेक्शन बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पे ये पॉजिटिव है, इस साइड पे पॉजिटिव लिखा हुआ है, देख सकते हो, ये इस साइड पे नेगेटिव है। तो इस पॉजिटिव को डायरेक्ट मैं यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ। सोल्डरिंग आयरन की सहायता से यहाँ पे डायरेक्ट मैं सोल्डर कर दूंगा। तो दोस्तों देख सकते हो इस प्रकार का मैंने पॉजिटिव को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो ये हमारा नेगेटिव है यहाँ पे। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं टेप लगा दूंगा क्योंकि यहाँ पे टच हो जाएगा तो ये हमारी बैटरी शॉर्ट सर्किट हो जाएगी। तो यहाँ पे इस वाले टर्मिनल्स पे टेप लगा के और यहाँ पे वायर को कनेक्ट करके नेगेटिव में यहाँ नीचे कनेक्ट कर दूंगा मैं। तो दोस्तों हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। तो यहाँ पे जो जो टर्मिनल्स बच रहे हैं इनकी यहाँ पे टेप लगा दूंगा मैं, क्योंकि ये शॉर्ट सर्किट हो सकता है। तो देख सकते हो हमारी पूरी कंप्लीट है। तो इसको बस PVC pipe के अंदर फिट करना है। हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो इसके PVC pipe के अंदर मैं इसको फिट करूंगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इस प्रकार से कुछ फिट होगा। तो अब ये इनका मैं मार्क कर लेता हूँ, एक तो USB port का और माइक्रो USB का। तो यहाँ पे मैं मार्क कर लूँगा और इस प्रकार से इसको कट करके सामने के ढक्कन को भी तैयार कर लेता हूँ। इसके सामने को आप देख सकते हो। तो इसको भी पैक कर दूंगा मैं पूरा। तो यहाँ पे मार्किंग कर लेता हूँ सबसे पहले मैं। तो दोस्तों ये हमारा देख सकते हो, तो ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, मैंने इसको कट कर लिया है। तो ये हमारा फिट हो चुका है। तो इसको मैं फेविक्विक की सहायता से यहाँ पे अच्छी तरीके से फिट कर देता हूँ।
तो इसको मैंने पूरी तरीके से चिपका दिया, आप देख सकते हो। तो इसको कुछ इस प्रकार से लगा के और यहाँ पे चिपका दूंगा मैं, और उसके बाद इसको एक्स्ट्रा पार्ट को काट दूंगा और अच्छी तरीके से साइन पेपर की सहायता से इसको घिस दूंगा। तो दोस्तों हमारे power bank कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हो। तो इस प्रकार से आप इससे कलर भी कर सकते हो। मैंने इसके ऊपर कलर नहीं किया क्योंकि व्हाइट कलर का ये अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हो। तो देख सकते हो हमारा कंप्लीट हो चुका है। तो सबसे पहले मैं आपको इसको चार्ज करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों चार्ज होगा तो आप देख सकते हो इसके अंदर एक LED light जल रही है, तो ये स्टेबल हो जाएगी। अभी ये देख सकते हो आप बंद चालू हो रही है, तो ये रुक जाएगी, तो ये हमारा फुल चार्ज हो जाएगा। तो अब इससे आपको मैं मोबाइल चार्ज करके दिखा देता हूँ कि हमारा मोबाइल को चार्ज कर रहा है या नहीं कर रहा है। मोबाइल आप देख सकते हो, इसको मैं चार्ज लगा देता हूँ। तो दोस्तों हमारा देख सकते हो ये हमारा मोबाइल चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है। तो इसके अंदर लाइट भी जल चुकी होगी, ये देख सकते हो आप, इस प्रकार की लाइट जलेगी, ये हमारा मोबाइल को चार्ज करेगा तब। देख सकते हो एक हमारा 1% चार्ज भी हो चुका है मोबाइल। तो हमारा ये पूरा वर्क कर रहा है, देख सकते हो। अब इतना छोटा सा है तो आप इसे आसानी से पॉकेट में लेकर भी कहीं पे घूम सकते हो, कहीं पे जाते हो तो आप इसे 0 से लगा के 40 या 50% तक इसे चार्ज कर सकते हो। क्योंकि ये तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जोर से कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।